नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कोयला विस्तार से महानगरों में 60% तक बढ़ सकती है समय से पहले होने वाली मौतें। बिहार पहला राज्य जहाँ देश का पहला महिला कमांडो दस्ता तैयार। arvind kejriwal देशभक्ति का नया पाठ्यक्रम लेकर क्यों आ रहे हैं? himachal pardesh में शिक्षा का बुरा हाल, 2000 सरकारी स्कूलों में सिर्फ एक एक शिक्षक। और आखिर में हम बात करेंगे corona update की। देश में 24 घंटों में 26,727 नए मामले, 277 मरीजों की मौत। भारत में 64 गीगावाट तक के कोयला विस्तार का प्रभाव बेहद खतरनाक हो सकता है, ऐसा centre for research on energy and clean air यानी CREA और C40 cities द्वारा जारी की गई रिपोर्टों में बताया गया है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि कोयला विस्तार की वजह से अगले दशक तक समय से पहले होने वाली मौतों में 60% तक की बढ़ोतरी होगी, यानी अगले दशक में बावन हजार से ज्यादा मौतें हो सकती हैं। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि इसका सबसे ज्यादा प्रभाव दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु और चेन्नई जैसे महानगरों पर पड़ेगा। जैसा कि आप इस ग्राफ में देख सकते हैं, रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक इन पाँच महानगरों में मौतों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। कोलकाता में अगले 10 साल में 1060 मौतें समय से पहले होंगी। मुंबई में 160, चेन्नई में 500, दिल्ली एनसीआर में 250 और बेंगलुरु में 200 मौतें समय से पहले होंगी। ऐसा इस कोयला विस्तार का प्रभाव पड़ेगा। प्रशिक्षण समाप्त होने के बाद बिहार पुलिस की महिला कमांडो अब अपना दमखम दिखाने को तैयार है। यह पहला ऐसा मौका है जब किसी राज्य पुलिस में ऐसी पहली महिला कमांडो के दस्ते को तैयार किया गया। इन्हें अर्धसैनिक बल की देखरेख में प्रशिक्षित किया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक प्रशिक्षण पूरा करने के बाद बिहार वापस लौटी इन महिला कमांडो को छुट्टी पर भेज दिया गया था। अब इनकी छुट्टी समाप्त हो गई है। अब जल्द ही इन कमांडो को विशेष तौर पर गठित एजेंसियों में तैनात किया जाएगा, जहां चुनिंदा पुलिस वालों को ही मौका दिया जाता है। एसटीएफ और एटीएस में तैनात किए जाने वाले पुलिस अधिकारी और जवानों को पहले इन एजेंसियों द्वारा चुना जाता है और फिर उन्हें विशेष प्रशिक्षण से भी गुजरना होता है। इसी से इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि महिला कमांडो की इस टीम को बिहार पुलिस कितनी बड़ी जिम्मेदारी देने जा रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने राजधानी के स्कूलों में बच्चों के लिए देशभक्ति पाठ्यक्रम लाने का ऐलान किया है। देशभक्ति पर बोलते हुए arvind kejriwal ने कहा कि जब हम भगत सिंह की फिल्म देखते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, यही देशभक्ति है। जब हम तिरंगा देखते हैं तो हमारे भीतर कुछ ऐसा होने लगता है, यह देशभक्ति है।
लेकिन देशभक्ति कभी-कभी जगती है, 24 घंटे नहीं जगती। हमें ऐसा माहौल बनाना है कि यह देशभक्ति 24 घंटे जगती रहे। हर आदमी गांधी, नेहरू, पटेल, सुभाष चंद्र बोस की तरह बने। केवल डॉक्टर, इंजीनियर, वकील न बने, बल्कि देशभक्त डॉक्टर, इंजीनियर और वकील बने। लेकिन arvind kejriwal ने यह बात नहीं कहा कि जो नेता जनता से किए गए अपने वादे से मुकर जाता है वह देशभक्त नेता नहीं होता। जो नेता संविधान की धज्जियाँ उड़ाकर काम करता है वह देशभक्त नहीं होता। जो नेता भारत में भयंकर गरीबी से मर रही बड़ी आबादी से मुँह मोड़कर कुछ अमीरों के लिए काम करता है वह देशभक्त नहीं होता। इसलिए केवल जनता को देशभक्त बनाने की मुहिम जो वो पहले से है कुछ समझ में नहीं आती। यह पूरी रिपोर्ट आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। पहाड़ी राज्य himachal pardesh से शिक्षा व्यवस्था के बारे में हैरान करने वाले आंकड़े सामने आए हैं। राज्य सरकार ने एक तरफ आंकड़े जारी कर बताया है कि कांगड़ा जिले में सबसे ज्यादा 9,215 छात्र सरकारी स्कूलों में आए हैं। इसके बाद ऊना, शिमला, मंडी, सोलन, बिलासपुर, कुल्लू जैसे जिलों में 1000 से 4000 तक छात्रों ने सरकारी स्कूलों में एडमिशन लिया है। मगर द ट्रिब्यून अखबार में unified district information system for education के हवाले से छपी 2020 से 21 की रिपोर्ट में बताया गया है कि himachal pardesh के सरकारी स्कूलों की हालात इतनी खस्ता है कि 2507 प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में सिर्फ एक अध्यापक है। छह हजार चार सौ उन्यासी प्राइमरी और 378 मिडिल स्कूलों में दो अध्यापक हैं और 1573 प्राइमरी और 746 मिडिल स्कूलों में सिर्फ तीन अध्यापक हैं। इस शर्मनाक स्थिति के अलावा रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि राज्य के 722 स्कूलों में सिर्फ एक एक क्लासरूम है, 3056 में दो और 5177 में सिर्फ तीन क्लासरूम है। himachal pardesh की यह दयनीय शिक्षा व्यवस्था जाहिर तौर पर चिंताजनक है। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 1 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 26,000 से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए और 277 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 28,000 से ज्यादा मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में एक हजार सात सौ छियानवे मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर लगभग तीन करोड़ सैंतीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक 4 लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ तीस लाख से ज्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर करीब दो लाख पचहत्तर हजार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब 90 करोड़ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से 64 लाख से ज्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है।
और अंत में महंगाई के उस झटके की बात जो काफी जोर से दिया गया है। जी हां, अक्टूबर की शुरुआत होते ही पहले दिन ही महंगाई की भी डोज दी गई। एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में एक बार फिर बढ़ोतरी की गई है, लेकिन राहत की बात यह है कि यह बढ़ोतरी 19 किलो वाले कॉमर्शियल सिलेंडर में हुई है। घरेलू सिलेंडर को फिलहाल बख्श दिया गया है। खबरों के अनुसार 19 किलो वाले कॉमर्शियल सिलेंडर की कीमत में तिरालीस रुपए पचास पैसे की वृद्धि की गई है। इस वृद्धि के साथ अब दिल्ली में यह कॉमर्शियल एलपीजी सिलेंडर एक हजार छह सौ तिरानवे रुपए से बढ़कर एक हजार सात सौ छत्तीस रुपए पचास पैसे का हो गया है। वहीं नॉन सब्सिडी वाले घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत फिलहाल आठ सौ चौरासी दशमलव पचास रुपए पर स्थित है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।